Uber India के भारत में 9 वर्ष पूरे हो चुके हैं और इन 9 वर्षों में Uber और अनेक राइड हेलिंग ऐप्स कम से कम Urban India के रोज़ाना जीवन का हिस्सा बन चुके हैं। आगे की क्या प्लान है, क्या स्ट्रैटेजी है और क्यों इतने कंप्लेंट्स आते हैं ऐसी सर्विसेज पर, ये सारी बातें करने के लिए हमारे साथ आज हमारे मुंबई ऑफिस में मौजूद है प्रभजीत जी। ये प्रेसिडेंट हैं Uber India और साउथ एशिया के। प्रभजीत जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। आ, सबसे पहले ये बताइए कि 9 वर्ष हो चुके हैं Uber India को, बड़ी चुनौतियां क्या रही?
तमन्ना जी, पहले शुक्रिया मेरे को यहाँ पर इनवाइट करने के लिए। देखिए, Uber 2013 में शुरुआत की थी हमने बैंगलोर में, जब एक बटन दबाने से एक लग्जरी गाड़ी एक कंज्यूमर के घर पे डोर स्टेप पे पहुंच गई थी। वहाँ से लेके आज we have had बहुत ज़्यादा changes in how the product has been taken by a consumer. So दो या तीन चुनौतियाँ जो हमने ओवरकम uh, की हैं। नंबर वन था कंज्यूमर को पहले एक्सेप्ट कराने का कि आप बटन दबा के एक गाड़ी आपके डोर स्टेप पर आ जाएगी, वो कॉन्फिडेंस दिलाना। उसके लिए हमें uh, काफ़ी इन्वेस्टमेंट्स करनी पड़ी थी मार्केट में, टू uh, नए व्हीकल्स इंट्रोड्यूस करने पड़े थे। uh, हमने uh, नए ड्राइवर्स को ट्रेनिंग दे के कि वो उस कम्प्लीटली न्यू वर्ल्ड में सर्विस कैसे प्रोवाइड की जाती है। uh, और अब उसे फास्ट फॉरवर्ड करें, uh, आज Uber सिर्फ एक कार बेस्ड प्रोडक्ट नहीं है। अगर आप Uber का इंडिया में जर्नी देखेंगे तो हम ऑटो और मोटो, तीन पहिए और दो पहिए वाली गाड़ी पे ज़्यादा ट्रिप करते हैं फोर व्हीलर्स में।
ये कहाँ चलती है ज़्यादा? आपकी 2 और 3 व्हीलर वाली जो राइड्स हैं ये कहाँ चलती है? क्या ये बड़े शहरों में भी चलती है या टीयर 2 टीयर 3 सिटीज़ में चलती है?
तो तमन्ना जी, हमने देखा है कि Indian consumer in every city different occasion पे वो डिफरेंट फॉर्म फैक्टर चूज करते हैं। तो even in large cities two wheelers और थ्री व्हीलर्स बहुत फास्ट ग्रो कर रहे हैं, और even in tier two and tier three cities, in fact कई टीयर टू थ्री सिटीज़ में हमने कार बेस्ड प्रोडक्ट अभी लॉन्च ही नहीं किया, हमने सीधे ऑटो या मोटो प्रोडक्ट से लॉन्च किया है। हम देख रहे हैं लार्ज सिटीज़ में कंज्यूमर्स यूज़ कर रहे हैं टू व्हीलर को to go from home to metro station, so that last mile connectivity का सोल्यूशन है। uh, गुड़गांव जैसे शहरों में, फिर then then they take the metro train and go away from into the public transport, बहुत एफिशिएंट है। uh, हमने ऑटो का यूज़ केस देखा है short distance point to point के लिए। कार्स बेस्ड सर्विस तो ऑब्वियसली बिग शहरों में बहुत ज़्यादा बिग तरीके से लोगों ने उसको एम्ब्रेस किया है।
Um, क्या इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि फ्यूल के दाम, पेट्रोल डीजल के दाम इतने बढ़ गए हैं, आ, तो लोग सस्ते ऑप्शन को देख रहे हैं या जो कम दाम वाले ऑप्शन हैं उनको देख रहे हैं? और ओवरऑल क्या आप हमें बता सकते हैं कि ऐसे टाइम में असर क्या पड़ा है? आ, क्योंकि पेट्रोल डीजल के दाम इस कदर बढ़े हैं और उसका कुछ आपको पास ऑन भी करना पड़ा है कंज्यूमर को।
तमन्ना, Uber एक टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म है और जो कनेक्ट करता है राइडर्स को ड्राइवर्स के साथ जो अपने व्हीकल्स या फ्लीट पार्टनर जो व्हीकल्स लगाते हैं प्लेटफॉर्म के साथ, जैसे और उनका मेन कॉस्ट ऑफ ऑपरेशंस लगता है फ्यूल का। अगर वो फ्यूल कॉस्ट में इंक्रीज हुआ है 25% से 40% पिछले एक साल में, तो प्राइसेस में वो चेंजेस किए गए हैं ताकि जो ड्राइवर का अर्निंग्स हैं वो सफ़र ना करे, ताकि वो प्लेटफॉर्म से जुड़े रहें, वो उनको एक डिसेंट रिटर्न मिलता रहे। लेकिन उसके कारण हमने देखा है कि प्लेटफॉर्म में स्टिल कोई ग्रोथ में प्रॉब्लम नहीं है, प्लेटफॉर्म की ग्रोथ एक्चुअली बढ़ रही है। जो कंज्यूमर्स थ्री व्हीलर और टू व्हीलर को यूज़ कर रहे हैं, many of them are new to category consumer, means वो पहली बार राइड हेलिंग में आ रहे हैं। देखिए, इंडिया में अभी बहुत सारे कंज्यूमर्स हैं जिन्होंने कभी भी राइड हेलिंग ऐप को यूज़ ही नहीं किया। uh, इंडिया की पॉपुलेशन अगर देखी जाए तो only 0.5 to 0.6% population uses ride hailing on a regular basis. Same number America में 3.9% है। मीन्स इंडिया में वो ग्रोथ का ऑप्शन बहुत है। अगर हम वो फॉर्म फैक्टर ईजिली अवेलेबल करा देंगे, uh, हम उन लोगों के लिए आसान कर देंगे वो ट्रिप बुक करना थ्री व्हीलर्स और टू व्हीलर्स का। सेम थ्री व्हीलर जो आपको पहले सौ मीटर चल के स्ट्रीट में खड़े होके हाथ दिखाकर रोकना पड़ता था, अब वही थ्री व्हीलर आपके घर के बाहर आ जाए, वही थ्री व्हीलर में आपको प्राइस पहले से पता हो जिससे आपको हैगलिंग ना करनी पड़े और आप पेमेंट चाहे अपनी मर्जी से credit card, debit card, wallet से कर सकें, तो suddenly consumers will embrace it. और वही हो रहा है। Same consumers are now coming to ride hailing and finding the benefits of that.
तो अभी आते हैं शिकायतों पर, क्योंकि बहुत सारी शिकायतें होती हैं और सिर्फ Uber के साथ नहीं, जो सारे राइड हेलिंग ऐप्स हैं और जो आपके कंपेटिटर्स हैं उनके साथ भी बहुत शिकायतें होती हैं और वो सेम होती हैं। सबसे बड़ी शिकायत है कि जब हम राइड बुक करते हैं हमें पता नहीं कि जो ड्राइवर है वह वो वहाँ पर जाएगा या नहीं। वो पहले पूछेंगे आपको जाना कहाँ है और उनको नहीं जाना है तो कैंसिल कर देंगे। इसको आप कैसे एड्रेस कर रहे हैं?
तो मैंने पहले तो मैं शुक्रिया देता हूँ सारे कंज्यूमर्स का जो शिकायत हमें कर रहे हैं, क्योंकि वो दिखता है कि वो Uber को सक्सेसफुल देखना चाहते हैं, वो ब्रांड को सक्सेसफुल देखना चाहते हैं। और मैं यह भी सबसे पहले एक्नॉलेज करता हूँ कि पैंडेमिक के बाद कुछ महीनों के लिए ऐसा समय था जो हमारा रिलायबिलिटी का प्रॉमिस था उसमें थोड़ा कमज़ोरी आया था, पर्टिकुलरली कैंसलेशंस इशू को लेकर। जैसे कि जैसे कई ड्राइवर्स पूछते थे जाना कहाँ है और उसके बाद वो डिसाइड करते थे कि वो ट्रिप करेंगे नहीं करेंगे, और हमारा जो प्रॉमिस था कि आप बटन दबाएंगे गाड़ी या थ्री व्हीलर आपके ऑटो या मोटरसाइकिल आपके आएगा, वो प्रॉमिस ब्रेक हो रहा था। तो हमने उसके लिए बहुत डिटेल्ड कंज्यूमर्स और ड्राइवर से बात किया और हमने अपना टेक्नोलॉजी में चेंजेस किए हैं और अब हम देख रहे हैं कि उसका इम्प्रूवमेंट्स क्लियरली मार्केट में दिख रहा है। हमने तीन बड़े चेंजेस किए हैं तमन्ना जी। एक, हमने अक्रॉस द बोर्ड अब ड्राइवर्स को ज़्यादा चॉइस दे रहे हैं। ड्राइवर्स नो पहले से कि वो ट्रिप का डेस्टिनेशन कहाँ का है, पेमेंट मेथड क्या है, और हम उनसे ये ट्रेनिंग कर रहे हैं, उनके समझा रहे हैं कि अगर आप एक्सेप्ट कर रहे हैं, पहले आप इन्फॉर्मेशन को समझ के एक्सेप्ट कर रहे हैं, अगर आप ट्रिप एक्सेप्ट कर रहे हैं तो you must complete the trip, क्योंकि पहले वो इन्फॉर्मेशन नहीं था, हम आपको इन्फॉर्मेशन वो प्रोवाइड कर रहे हैं। दूसरा, हमने चेंजेस किए हैं कि ड्राइवर्स को अगर वो लंबा ट्रिप पिकअप है तो they should get compensated for that. अगर उनको दो, तीन, साढ़े तीन, चार किलोमीटर जाना पड़ रहा है to pickup, they should be compensated for that. So we are making sure वो, क्योंकि at the end of the day अगर ड्राइवर ऑनलाइन है, अगर वो वो चाहते हैं उनका ट्रिप हो, वो चाहते हैं अर्निंग करें, तो हम डायरेक्टली उनको दे रहे हैं। थर्ड, हमने ड्राइवर्स के साथ बैठ के ये भी समझने का कोशिश किया है कि कौन सी ऐसी लोकेशंस हैं जहाँ पे उन्हें ट्रिप कई बार नहीं देना चाहते, तो हमने वहाँ पे काफ़ी चेंजेस किए हैं जिससे उनको वहाँ पे प्राइसिंग में चेंजेस करके ताकि उनको वो उनके लिए वो इकोनॉमिकली इंटरेस्टिंग रहे, ताकि अगर उनको वहाँ से वापस खाली आना पड़ता है तो वो फेयर्स में चेंजेस आ जाएं ताकि उनको लिए ये अट्रैक्टिव हो जाए। ये मेरा इस शो में आपके साथ ये प्रॉमिस है, ये कमिटमेंट है कि आप कंटिन्यूसली इंप्रूवमेंट देखेंगे। क्या सौ प्रतिशत ट्रिप्स में एकदम आपको मैजिकल एक्सपीरियंस मिलेगा अभी? शायद नहीं, लेकिन इंप्रूवमेंट बिल्कुल है। हमारे डेटा के हिसाब से जाना कहाँ है, अब पचासी प्रतिशत, एट्टी फाइव परसेंट रिडक्शन हो गया है। हम, हमें अब प्लेटफॉर्म पे ऐसी हज़ारों और गाड़ियाँ ऐड करनी पड़ेंगी जो पिछले दो साल से नहीं हुई, हुई थी ऐड, जिसके कारण फिर सप्लाई बढ़ेगी और आप लोगों को रिलायबिलिटी प्रॉमिस भी कंप्लीट रहेगा। ये मेरा आपसे प्रॉमिस है इस शो में।
That's wonderful. ये बताइए कि पेंडेमिक के बाद आपने कहा कि काफ़ी असर पड़ा, कम ड्राइवर भी उतर रहे थे, गाड़ियों की ऑप्शंस भी कम थी और इसलिए ये दिक्कतें आ रही थी। uh, क्या जो डिमांड है uh, वो पेंडेमिक के पहले के लेवल तक आ गई है या उससे आगे निकल गई है?
तमन्ना, अब, अब हमारा प्लेटफॉर्म टोटल डिमांड और रेवेन्यूज़ में पैंडेमिक से बढ़ चुका है। अब हम इंटरनली रिकवरी की बात नहीं करते, हम इंटरनली ग्रोथ की बात करते हैं। जैसे सिटीज़ खुले हैं, शहर खुले हैं, लोगों ने स्टेप आउट करना शुरू किया है पिछले एक साल में, ऊबर का बिजनेस बहुत ही ज़ोरों से वापस आया है। ड्राइवर्स की अर्निंग्स में बढ़ोतरी हुई है, डिमांड में बढ़ोतरी हुई है। अभी हमारे कैटेगरीज में कई कैटेगरीज हैं जो प्री कोविड टाइम से दो गुना बड़ी हो चुकी हैं, जैसे हो गया ऑटो या जो हमारा मोटो प्रोडक्ट है वो डेढ़ गुना बड़ा हो चुका है। रेंटल्स प्रोडक्ट या इंटरसिटी जहाँ पे आप ऊबर सेम व्हीकल को यूज़ करके दो शहरों के बीच में जा सकते हैं, वो डेढ़ गुना बढ़ चुके हैं। और हम ये बढ़ोतरी अब आगे से हम देख रहे हैं कि बहुत तेज़ी आ रही है जैसे जैसे शहर खुल रहे हैं और लोगों में कॉन्फिडेंस आ रहा है ऑफिसेज वापस जाने का और ऑफिसेज खुल रहे हैं। तो अब हमारा प्रॉब्लम यहाँ से है कि हम नई गाड़ियाँ कितनी स्पीड पे अपने फ्लीट पार्टनर्स को, इंडिविजुअल ड्राइवर्स को इंकरेज कर सकें ताकि वो ऐड कर सकें प्लेटफॉर्म पे।
और आपके मुताबिक के जो महंगाई बढ़ रही है, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, उसका क्या कोई असर पड़ा है डिमांड पर या वो नहीं देख रहे हैं आप?
देखिए तमन्ना जी, नेचुरल है कि अगर आपका पेट्रोल में 40% का बढ़ोतरी होगा और उसके कारण वो फेयर्स में 20 से 22% का बढ़ोतरी हो रहा है, तो उसको कंज्यूमर्स में इफेक्ट आएगा, क्योंकि वे सोचेंगे कि क्या ये ट्रिप मैं आ, बाद में कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, चाहे अभी करने का, क्या मैं दूसरे फॉर्म फैक्टर में कर सकती हूँ, मैं क्या मैं प्रीमियर गाड़ी की जगह गो गाड़ी कर सकती हूँ, क्या मैं गो गाड़ी की जगह ऑटो ले सकते हैं। तो कंज्यूमर्स ऐसे सवाल ज़रूर पूछते हैं, नेचुरल है। आ, लेकिन दो चीज़ें हमने अपने डेटा से देखी हैं। एक, मोबिलिटी और ट्रैवल करना एक इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है और कंज्यूमर्स अगर पॉइंट ए से पॉइंट बी जाना है, अगर आपको ऑफिस जाना है, आपको स्कूल जाना है, तो you don't have other choices, you have to be able to take a trip and that's why we are offering. अगर आप Uber प्रीमियर नहीं लेना चाहते, आपके लिए Uber गो है, Uber गो नहीं तो ऑटो है। तो हम सारी प्लेटफॉर्म में आपको चॉइसेस दे रहे हैं ताकि आपको डिफरेंट प्राइस पॉइंट मिल सके, ताकि कंज्यूमर को Uber इकोसिस्टम से बाहर ना जाना पड़े। दूसरा, हमने देखा है कि consumers are also learning to for example use Uber a lot more than other options, क्योंकि राइड हेलिंग प्लेटफॉर्म में ट्रांसपेरेंसी है। अगर आप पहले यूज़ करते थे अनऑर्गेनाइज सेक्टर का 4 घंटे का पैकेज, 8 घंटे का पैकेज, या दिल्ली मुंबई पुणे आपको जाने के लिए आप टूर ऑपरेटर की सर्विस यूज़ कर रहे थे, वहाँ पे आपको ज़्यादा एक्चुअली खर्चा होना पड़ रहा था। तो people are actually getting far more thoughtful and saying कि यार why don't I use a ride hailing app, because transparent है, मेरे को सिर्फ वन वे का पेमेंट करना पड़ेगा, अगर कोई इशू आएगा तो मेरे पास सपोर्ट सिस्टम है। तो in fact we are seeing consumers coming from unorganised sector to organised. So that's why the consumer ने आपको बताया था कि नए कैटेगरी में आ रहे हैं, वो इसीलिए आ रहे हैं। तो मेरे को बहुत कॉन्फिडेंस है कि अभी हमें आगे बहुत जाना है, लेकिन डिमांड बढ़ती रहेगी और हमें ऑब्वियसली अपना सर्विस क्वालिटी मेंटेन रखना है ताकि जब ये नए कंज्यूमर्स प्लेटफॉर्म पे आएँ, इनको वो एक्सपीरियंस मिले जो उनको फिर प्लेटफॉर्म के साथ रखेगा।
और सबसे बड़ी बात कि हमारे कार्यक्रम में आपने ये वादा किया है सबसे कि आपकी सर्विस और बेहतर होगी और लोगों को दिक्कतें कम आती रहेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ आज बात करने के लिए।
Thank you.